तो ये है दोस्तों हमारा नया बैकग्राउंड जो कि मैंने अभी तैयार किया है। I hope कि आपको ये पसंद आएगा। आप मुझे बताना ज़रूर से कि जो बैकग्राउंड है वो आपको कैसा लग रहा है। तो सबसे पहले कैमरा के सामने आते हैं भाई, आपसे बात करना भी ज़रूरी है। ओके, तो जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। तो ये मैंने नया बैकग्राउंड बनाया दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर से बताना आपको कैसा लगा। काफ़ी टाइम हो गया मेरे को ये वॉलपेपर स्टिकर बाय किए हुए, बट मैंने सोचा जो नया रूम बन रहा है मेरा, नया सेटअप बन रहा है यूट्यूब के लिए, तो मैंने सोचा क्यों ना उसको वहाँ पे यूज़ किया जाए, बट उसमें अभी थोड़ा और टाइम लगेगा, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इसको यूज़ ही कर लेते हैं, थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो कमेंट करके ज़रूर से बताना क्या आपको ये बैकग्राउंड पसंद आया या फिर नहीं है। और इसी के साथ में मैं दोस्तों ये जो वॉलपेपर स्टिकर या बोल सकते हैं सेल्फ एडहेसिव वाला, इसका मैं रिव्यू तो मैं कर चुका हूँ, आपको आई बटन में डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, वीडियो आप जाके देख सकते हैं। बट मैं बताने वाला हूँ आपको, नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा, ये जो self adhesive wallpaper होते हैं वो आप कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से। एक स्पेशल मैं ट्रिक बताने वाला हूँ आपको जिससे कि आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी इसको यूज़ करने में, क्योंकि भाई जैसे आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मेरे को प्रॉब्लम हुई है इसको लगाने में, क्योंकि आपको पता है यार सेल्फ एडहेसिव वाले बहुत ही दिक्कत होती है और आपको पता है बार बार चिपकाओगे हटाओगे ना तो उससे उसका जो एडहेसिव होता है वो भी ख़राब हो जाता है। उससे क्या है कि उसको जो चिपकने की क्षमता है वो कम हो जाती है। तो मैंने ट्राई किया ये अपनी तरफ से बेस्ट करने की। आप बताना कमेंट करके कैसा लगा, और जल्दी आपको वीडियो मिल जाएगी जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे ये वॉलपेपर वगैरह आप थोड़ा लगा सकते हो और कौन सी कौन सी जगह पे इन वॉलपेपर्स को आप यूज़ कर सकते हो। क्योंकि जब भी आप बाय करने जाओगे आपको नहीं पता होता, जैसे मुझे भी नहीं पता था कि मैं कौन सी कौन सी जगह पे लगा सकता हूँ। मैंने जिस जगह पे सोचा था ना लगाने का, उस जगह पे ये काम ही नहीं करता, लगता ही नहीं है, तो उस वजह से ये मैं यूज़ भी नहीं कर पाया, अदरवाइज़ शायद मैं इसको लगा चुका होता पहले ही। तो अभी के लिए तो मैंने इसको टाइल्स पे लगाया हुआ है, लेकिन आगे आने वाले टाइम में मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियोज़ के थ्रू कि कहाँ कहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो सेटअप कैसा लगा दोस्तों बताना कमेंट करके, और वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।